देखिए, अगर आपने मेरी वीडियोस को देखा है, पुराने वाली वीडियोस को, तो आपको ये बात पता होगी कि मैंने पिछले साल Paytm से पर्सनल Loan लिया था। आज उसी वीडियो पर एक कमेंट आया था, उस कमेंट में पूछा गया है कि भाई जितना Loan मैंने लिया था, करीब डेढ़ लाख रुपए का Loan था, डेढ़ लाख रुपए का जो Loan लिया है मैंने Paytm से पर्सनल Loan, उसकी EMI कितनी है, कितना इंटरेस्ट लगा है। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी अगर आप भी Paytm से पर्सनल Loan लेने की सोच रहे हो। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको ये बात जाननी है कि भाई Paytm से किस तरीके से Loan लेते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा Loan आपको कैसे मिलेगा कम सैलरी पर, तो उसकी मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा अगर आप चाहते हो तो, क्योंकि वो वीडियो पुरानी हो चुकी है, करीब एक साल हो गया और अभी चल रहा है हमारा 2023। तो 2023 का प्रोसेस क्या है, किस तरीके से अप्लाई होगा, ज़्यादा Loan कैसे मिलेगा, प्रोसेस क्या है, तो अगर आप कमेंट करोगे तो मैं उसकी एक अलग वीडियो बना दूंगा अगर आपको Loan चाहिए तो। ठीक है, फिलहाल ये वीडियो हेल्पफुल रहेगी अगर आप सोच रहे हो Paytm से Loan लेने की। यहाँ पर दोस्तों मैंने करीब डेढ़ लाख रुपए का Loan लिया था पर्सनल। डेढ़ लाख रुपए में से आपको पता है आप जिस भी कंपनी से या ऐप से पर्सनल Loan लोगे वहाँ पर कुछ प्रोसेसिंग चार्ज भी कटता है, कंपनी वाले लेते हैं। तो करीब मेरा यहाँ पर छः हज़ार रुपये कटा था, करीब चवालीस या साढ़े चवालीस हज़ार रुपये मुझे मेरे अकाउंट में ट्रांसफ़र हो गए थे। और टाइम की बात करूँ दोस्तों तो Paytm से Loan मुश्किल से दस मिनट के अंदर आ गया था अकाउंट में। मैंने उस समय वीडियो बनाई थी, मेरे चैनल पड़ी हुई है, पुरानी वीडियो है, देख लेना आप। दस मिनट के अंदर Loan अमाउंट आ गया था मेरे अकाउंट में। ठीक है, Paytm वॉलेट में नहीं आया था, अकाउंट में आया था। करीब छः हज़ार रुपये कट गए थे, तो पचास एक लाख पचास हज़ार में से एक लाख चवालीस हज़ार में मुझे मिला था। ब्याज की बात करूँ तो करीब इसका चौबीस परसेंट ब्याज था सालाना, दो परसेंट आपका मंथली हो गया, सालाना चौबीस परसेंट ब्याज था। और EMI दोस्तों मेरी इसकी है अठारह महीने की, डेढ़ लाख रुपए की EMI अठारह महीने की है मेरी। और EMI की जो किस्त है वो है दस हज़ार पाँच रुपये। करीब मुझे एक लाख अस्सी हज़ार भरना पड़ेगा, थोड़ा सा फालतू ही है, मतलब अठारह पंजे नब्बे, नब्बे रुपये एक्स्ट्रा। तो एक लाख सॉरी एक लाख पचास हज़ार रुपये का मुझे एक लाख चौवालीस मिला और एक लाख अस्सी भरना है। तो करीब दोस्तों यहाँ पर जो मुझे ब्याज लगा है एक लाख पचास हज़ार रुपये, वो है मेरा पैंतीस हज़ार रुपये। पाँच प्रोसेसिंग फीस के नाम पर उन्होंने काट ली है और तीस हज़ार रुपये मुझे ब्याज भरना पड़ेगा। करीब चौबीस परसेंट के हिसाब से यहाँ पर ब्याज लगा हुआ है, किस्त बनी है। तो आप दोस्तों आप इस हिसाब से अंदाज़ा लगा लेना भाई आप कितना Loan ले रहे हो, उसको चौबीस परसेंट कर लेना और जितने भी EMI में आप कन्वर्ट करोगे उतना हिसाब से आपकी बन जाएगी। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों अगर मैं इसको थोड़ा लंबा करता, मतलब करीब चौबीस महीने की कर देता अठारह महीने की जगह, तो थोड़ा जो किस्त है मेरी वो कम हो जाती। पर मैंने सोचा कि भाई थोड़ा ब्याज ज़्यादा लग जाएगा, ज़्यादा किस्त करूँगा तो, इसलिए मैं थोड़ा कम कर दिया, अठारह महीने किस्त करी है मैंने और करीब दस हज़ार पाँच रुपये की किस्त है अभी चल रही है किस्त, ऐसी कोई बात नहीं है, अभी पेंडिंग में है, मतलब चल रही है अभी।
और बढ़ जाएगी धीरे धीरे, देखो सब कुछ ओके रहा तो। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को मैं ख़त्म करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। इसके अलावा दोस्तों अगर आपने Paytm से लोन लिया हुआ है ऑलरेडी और कुछ दिक्कत चल रही है तो प्लीज़ कमेंट में लिख देना यार, ताकि मुझे भी पता चल सके, और क्योंकि लोन मेरा चल रहा है, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच.